जय हिंद। तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज का जो वीडियो होगा ये आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। जो भी कैंडिडेट BSF tradesman का फिजिकल देने जा रहे हैं या फिर जिनका फिजिकल हो गया है उन सभी के लिए है। ये एक अपडेट है बीएसएफ मेरू कैंप हजारीबाग का। बाईस तारीख से जो है फिजिकल वो चल रहा है बीएसएफ मेरू कैंप और ऐसे ऐसे तमाम जो भी स्टेट में फिजिकल सेंटर बनाए गए हैं बीएसएफ के वहाँ पर। और बी एस चौबीस तेईस तारीख का अपडेट है मेरे पास। तेईस तारीख का अपडेट क्या है कि पाँच बजे से एंट्री स्टार्ट हुआ था। बीएसएफ मेरू कैंप का अपडेट दे रहे हैं हम आपको, जो कि हजारीबाग में है। और साढ़े तीन सौ कैंडिडेट को बुलाया गया था, क्योंकि पहले दो दिन जो है कि साढ़े तीन सौ कैंडिडेट को ही बुलाया जा रहा है। और जिसमें से कैंडिडेट जो प्रेजेंट हुए थे आ, वो ढाई सौ कैंडिडेट जो है कि प्रेजेंट हुए थे। और ये ये इन्फॉर्मेशन जो है कि हमें वी के सिंह ने दिया है। वी एस सिंह उनका पूरा नाम हुआ। इंस्टाग्राम पे हमें पूरा डिटेल्स में उन्होंने लिख के सेंड किया था। और ढाई सौ कैंडिडेट में से दो सोलह कैंडिडेट जो थे वो हाइट और चेस्ट में रिजेक्ट हो गए हैं। और उसके बाद जो कैंडिडेट बचे थे एक सौ सत्रह एक सौ सत्रह करके कैंडिडेट को रनिंग के लिए बुलाया गया था। दो बैच में रनिंग कराया गया है। सारा प्रोसेस होता है बायोमेट्रिक और ये सब कराने के बाद उन लोगों को रनिंग के लिए बुलाया गया था। एक सौ पैंसठ हाइट उन लोग उतना ही लिया जा रहा है। और जो लोग भी ये बोल रहे हैं कि छूट के लिए, तो एसटी जो भी कैटेगरी है उनको हाइट में छूट के लिए उनको अपना एनेक्सर और कास्ट सर्टिफिकेट उनको बना के ले जाना होगा और वो वहाँ पर चेक हो रहा है सिर्फ एसटी वालों के लिए, और किसी के लिए नहीं, सभी के लिए एक सौ पैंसठ हाइट मांगा गया है। एक सौ सत्रह कैंडिडेट को एक पहला बैच बना था और पहला बैच का रनिंग जो हुआ था वो आप लोगों का साढ़े चार बजे रनिंग हुआ है। और जो दूसरा बैच का रनिंग हुआ था वो भी आप लोगों का साढ़े पाँच बजे हुआ है, यानी शाम में ही रनिंग हुआ है। बीच में जो आप लोगों का दस बजे के बाद से रनिंग कराना परमिशन नहीं दिया गया, ऐसा वहाँ के कमांडेंट ने इन्फॉर्म किया बच्चों को कि दस बजे के बाद जो है हम लोग रनिंग नहीं करा सकते हैं। और ये हाइट, चेस्ट और बायोमेट्रिक में जो है समय ज़्यादा लग गया, जिसके कारण से ये शाम में ही रनिंग हो रहा है और ये एस एस सी के समय से ही रनिंग हो रहा है। तो पहला बैच में जो एक सौ सत्रह कैंडिडेट दौड़े थे उसमें से मात्र पचास कैंडिडेट जो है वो क्वालिफाई कर पाए फर्स्ट बैच में। और जो दूसरा बैच था, वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी के लिए एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन। जो भी कैंडिडेट BSF constable tradesman की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए मार्केट में एक नई बुक लॉन्च हो चुकी है जो कि चक्षु प्रकाशन की तरफ से है। इस बुक की अगर खासियत की बात करें तो इसमें आप लोगों को चौबीस सौ से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ बीस प्रैक्टिस सेट आपको इस, इस बुक में देखने को मिलेंगे। और अपनी तैयारी को और भी मजबूत करना चाहते हैं तो इसके साथ आपको गाइड भी देखने को मिलेगा, जिसे लेकर आप अपनी तैयारी को और भी मजबूत कर सकते हैं। यदि आप इस बुक को परचेज़ करना चाहते हैं तो नीचे DISCRIPTION में इसका लिंक मिल जाएगा, आप इसे AMAZON और FLIPKART से इसे परचेज़ कर सकते हैं। जो दूसरा बैच है जिसका साढ़े पाँच बजे रनिंग हुआ था उसमें भी एक सौ सत्रह कैंडिडेट ही थे और उनको उनमें से जो है साढ़े पाँच बजे उनको रनिंग करा, उनमें जो है कैंडिडेट जो क्वालिफाई किए हैं वो सेवेंटी फोर कैंडिडेट जो है कि क्वालिफाई किए हैं। तो टोटल आप जोड़ लीजिएगा तो एक सौ चौबीस कैंडिडेट जो है कि ढाई सौ में से क्वालिफाई किए हैं। तो लगभग जो है कि जितने कैंडिडेट आए थे उसमें से फिफ्टी परसेंट हो जाता है। हालांकि बुलाया गया था साढ़े तीन सौ, उसका परसेंटेज आप निकाल लीजिएगा कि एक सौ चौबीस कैंडिडेट जो है कि वो क्वालिफाई किए हैं साढ़े तीन सौ में से। और आज जो है चौबीस तारीख है, आज चार सौ कैंडिडेट को बुलाया गया होगा। तो अभी बच्चे नहीं आ पाए हैं एक दिन लेट से हम रिव्यू आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं क्योंकि रात में कैंडिडेट निकलते हैं तो उस समय रिव्यू नहीं दे पाते हैं, उस समय मैसेज कॉल नहीं कर पाते हैं, तो घर जाने के बाद वो आराम से वो अपना मैसेज टाइप करके या फिर बोल के वो बात करके हमें रिव्यू देते हैं, वहाँ के बारे में बताते हैं। तो इसी तरह का अपडेट आपको चाहिए और भी आगे चाहिए तो आप नीचे ज़रूर लिख दीजिएगा। और हाँ, एक चीज़ और लिखिएगा कि आपका फिजिकल कब है और किस सेंटर पे है। कोशिश कर रहे हैं कि जो भी अदर सेंटर के हैं, जो भी कैंडिडेट हैं जो फिजिकल दे चुके हैं बाईस और तेईस को, वो हमसे ज़रूर कॉन्टैक्ट करें और अपने ट्रैक के बारे में बताएँ। और ट्रैक के बारे में आपको बता दें कि जो भी बी एस एफ मेरू कैंप का ट्रैक है, बिल्कुल सेम ट्रैक है जिस पे एस एस सी जी डी का फिजिकल हुआ था, वो ट्रैक का भी वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा, आप उसे जाके जरूर से देख लीजिएगा। बाकी मिलते हैं हम लोग ऐसे ही अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।